जय जवान, जय किसान साथियों। दोस्तों, आज हम आपको हमारी लहसुन दिखाने वाले हैं, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस वक्त की हमारी जो लहसुन है, ये कंडीशन आप देख सकते हैं। साथियों, इस लहसुन को हमने शूट किया है 10 तारीख तीसरा महीना 2022 को। ये थोड़ा सा दो दस दिन के आसपास का शूट किया हुआ है। किसी कारणवश हम आपके बीच में लेकर नहीं आ पाए, लेकिन आप कंडीशन दे सकते हैं कि इस वक्त की हमारी लहसुन जो कंडीशन है वो इस प्रकार है। अभी हम चर्चा करेंगे कि हमको लहसुन किस टाइम पे और लहसुन हमें क्या संकेत देती है, तब जाके हमें हार्वेस्टिंग करना है उसका। किस अवस्था तक हमको लास्ट पानी दे के छोड़ देना है, जिसके बाद हमको फिर डायरेक्ट उखड़ा देना है। इन सारी चीज़ों पे हम बात करने वाले हैं। तो आपको जूम करके दिखाते हैं अभी इस वक्त की जो कंडीशन है, आप स्वयं देख सकते हैं। इस वर्ष सभी किसान भाइयों को थ्रिप्स ने बहुत ज़्यादा परेशान किया है। कई कई जगह तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका है थ्रिप्स से, लेकिन हमने भी इसमें कई बार स्प्रे किया है और वीडियो के माध्यम से आप सभी किसान भाइयों के बीच में हम लेके आए हैं। जब भी हमने जो भी खाद डाला है, जो भी स्प्रे किया है, जितना हमारा अनुभव था वो सारा आपके सामने लेके आए हैं। आइए देखते हैं लहसुन ने साइज क्या ले लिया है अभी। अभी हम इसको उखाड़ कर देखते हैं। इस वक्त ये कंडीशन है। आज से दस दिन पहले का ये वीडियो है। चलिए इसमें देखते हैं पत्ते कितने हैं लहसुन में। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। साथियों, तेरह और चौदह ही इसमें पत्ते रहते हैं। चौदह पत्ते आने के बाद में इसमें फिर अलग से पत्ते नहीं आते हैं। और ये साइज हो चुकी है। लगभग लगभग सभी लहसुन भी बढ़िया हो चुका है। और इसको अब ज़्यादा समय नहीं है हार्वेस्टिंग करने में, इसका भी अपन कुछ समय बाद हार्वेस्टिंग कर देंगे। ये देखिए, लगभग लगभग सभी पौधों में समान गट्टे और मैक्सिमम सभी पौधों में एक साथ तो रहता नहीं है, कुछ ऊपर नीचे चलता है। हमने इसमें दो तीन ढार ट्रैक्टर से बुवाया था और वहाँ की मज़दूरों से लगवाई थी। तो हमने इस पर ये कंपेयर किया कि कौन सी वाली अच्छी होती है। आपको पास में जूम करके दिखाते हैं। इसमें ये जो देख रहे हैं ये ट्रैक्टर के द्वारा बुबी हुई है। इसमें कई जगह बहुत सारे पेड़ हैं बाजू में वो बड़ी कली नहीं बन पाती और यहाँ पर आप जो देख रहे हैं बहुत सारा गैप है। कहीं ज़्यादा होती है संगन, कहीं ज़्यादा छीरी होती है। इस तरीके से हो सकती है। बाकी अपन को जैसा उचित लगे वैसा अपन कर सकते हैं। चलिए अब देखते हैं कि हमें कैसे पता चलेगी कि हमारा लहसुन अब पक चुका है, अब हमें उसको हार्वेस्टिंग करने की आवश्यकता है। तो आप इसमें देख सकते हैं यहाँ पर अब कोई नया पत्ता नहीं आया है। इस प्रकार की ये मोटी आ जाती है। जब इस प्रकार की हमारे लहसुन के अंदर मोटी आ जाती है तो उससे हमें पता लग जाता है कि अब हमारी लहसुन पक चुकी है। इस वक्त हमें अब पानी देने की आवश्यकता नहीं है। नया कोई भी पत्ता इसमें नहीं आता है और जितने भी सारे आप देखेंगे उनमें सब में इस प्रकार के आ जाते हैं और जो लहसुन में नहीं आता है उसमें पत्ते आते रहते हैं। आप ये दोनों लहसुन को कंपेयर करके देख सकते हैं। ये साथ लगी हुई लहसुन थी, इसमें थ्रिप्स और अन्य बीमारियों को इतना ज़्यादा प्रकोप था कि इस प्रकार से पूरी ख़राब हो चुकी थी। और वहीं बाजू में आप हमारे ये प्लांट देख सकते हैं, इस वक्त भी वो अभी हरी है, कोई समस्या नहीं है, कोई ज़्यादा विशेष थ्रिप्स नहीं थी इसमें, इसके अंदर। हमें इन छोटी-छोटी चीज़ों से सीखना होगा और इन्हीं गलती जो हमने की है, इन्हीं गलतियों को आगे हम सीढ़ी बना के आगे गलतियाँ ना करें। दोनों की कंडीशन इस वक्त आपके सामने है, आप देख सकते हैं। ज़्यादातर किसान भाई एक ही गलती करते हैं, वो बीमारियाँ थ्रिप्स जितनी भी सारी होती है उनका आने का इंतज़ार करते हैं। पहले से रोकथाम के लिए कोई तैयारी नहीं होती है। जब वो अपने पूरी पकड़ जमा लेती है फिर उसमें स्प्रे, उसमें दवाइयाँ डालने का वो करते हैं। तो मेरा मानना तो यही है कि कोई सी भी बीमारी हो उसके आने से पहले हमें उसके लिए रोकथाम करना चाहिए, तो हमें आगे उस चीज़ के लिए कोई भी परेशानी नहीं झेलना पड़ेगी। हमारा प्रयास कैसा लगा आप हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएँ। ऐसी ही खेती से जुड़ी जानकारी प्राप्त करने के लिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें और किसान भाइयों के पास अधिक से अधिक शेयर करें। जय जवान, जय किसान, जय हिंद।